अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। आज जो हम लोग नोवेला पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Heart of Darkness, जिसको Joseph Conrad ने लिखा है। नोवेला को स्टार्ट करने से पहले हम लोग थोड़ा सा Joseph Conrad के बारे में जान लेते हैं। Joseph Conrad जो है ये 3 दिसंबर 1857 में पैदा होते हैं और इनकी डेथ जो हो जाती है वो 3 अगस्त 1924 में इनकी डेथ हो जाती है। ये English novelist थे, short story writer थे और मोस्ट फेमस राइटर किस बेस पे हुए थे, अपने मोस्ट फेमस वर्क्स की बेस पे, जिनमें पहला नाम आ जाता है Lord Jim का जो कि 1900 में पब्लिश हुआ था, सेकंड Nostromo का जो कि 1904 में पब्लिश हुआ था, थर्ड The Secret Agent का जो कि 1907 में पब्लिश हुआ था और फोर्थ जो कि नोवेला है Heart of Darkness 1902 में पब्लिश हुआ था। Heart of Darkness एक जो है ना वो नोवेला है। नोवेला किसे कहते हैं? नोवेला उस पीस ऑफ राइटिंग को कहते हैं जो शॉर्ट स्टोरी से लंबा हो और नोवेल से छोटा हो। तो Heart of Darkness basically novella है क्योंकि ये शॉर्ट स्टोरी से तो लंबा है लेकिन एक नॉवल से छोटा है। अच्छा, उसके बाद जो है ना इनको early modernist माना जाता है। हालांकि इनके वर्क्स के अंदर हम लोगों को नाइनटीन सेंचुरी के एलिमेंट्स नज़र आते हैं, जैसा कि realism का एलिमेंट इनके वर्क्स में दिखाई देता है, लेकिन फिर भी अपने narrative style के और anti-heroic technique की बेस पे ये मॉडर्निस्ट कंसीडर किए जाते हैं। और इनके narrative style और anti-heroic technique को बहुत से authors ने क्या अप्रिशिएट किया है और बहुत से फिल्म्स ने इनके जो वर्क्स हैं उनको अडॉप्ट किया है अपनी जो फिल्म्स की प्रोडक्शन है उसके अंदर। अब बात कर लेते हैं हम लोग Heart of Darkness की। हम लोगों ने जब Heart of Darkness को पढ़ना है तो हमने characters को डिस्कस करना है, Themes को डिस्कस करना है, Important Questions को डिस्कस करना है, Summary को डिस्कस करना है with criticism and with important quotations. ठीक है, तो वीडियो को गौर से देखना है आपने ताकि आपको इस स्टोरी की, इस नोवेला की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो जाए। और जब आप उसको वीडियो को पूरी देख लेंगे तो मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहेगी इस लेक्चर के अबाउट, इस नोवेला के अबाउट। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो आप वीडियो को दोबारा देखिएगा, समझ ना आए तो आप मुझसे कमेंट्स में क्वेश्चन पूछ लीजिएगा, मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगी। स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं हम लोग पहले characters की। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर है Marlowe का। Marlowe जो है वो Heart of Darkness का प्रोटैगोनिस्ट है, यानी कि मेन कैरेक्टर। Marlowe फिलोसॉफिकल भी है, इंडिपेंडेंट माइंडेड है और जनरली जो है ना ये मास्टर है स्टोरी टेलर का, और ये जितने भी लोग इसके इर्द गिर्द हैं उनको स्टोरी सुनाता है। ये 32 इयर्स ओल्ड है और ये इस सेलर है एक जो हमेशा से समंदर में ही रहा है। और जब नॉवल स्टार्ट होता है तो Marlowe को बुद्धा के पोस्चर में हमें दिखाया जाता है। ठीक है, बुद्धा के पोस्चर में दिखाने का मतलब क्या है? Symbol of truth. ठीक है, Marlowe is symbol of truth, जो कहेगा सच कहेगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहेगा। और इस स्टोरी के अंदर जो Marlowe है Marlowe हम लोगों को फर्दर स्टोरी जो है वो नरेट करके सुनाएगा। हम कह सकते हैं Marlowe जो है वो नरेटर भी है स्टोरी का। जब स्टोरी स्टार्ट होती होती है तो अननेम्ड नरेटर से स्टार्ट होती है, लेटर ऑन स्टोरी जो है इसकी तरफ, इसकी नरेशन की तरफ शिफ्ट हो जाती है और ये स्टोरी नरेट करता है। और इसने जर्नी करनी है, इसने जर्नी करनी है कहाँ से करनी है, आउटर स्टेशन से लेकर सेंट्रल स्टेशन से होकर इनर स्टेशन तक जाना है। फिर वहाँ पे इसने कोंगो रिवर पे पहुँचना है और कोंगो रिवर से तक जो जो इसने जर्नी में देखा वो सब कुछ नरेट करेगा इस स्टोरी के अंदर। ये हम लोगों को कॉलोनियलिज्म की ब्रुटैलिटी बताएगा, होलोनेस बताएगा कॉलोनियलिज्म की इस नरेशन में। नेक्स्ट करेक्टर जो कि सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर है वो है Kurtz. अब Kurtz कौन है? Kurtz सेकंड मोस्ट लाइक कहते हैं हम लोग इम्पोर्टेंट करेक्टर है। इस करेक्टर के थ्रू हम लोगों को यूरोप दिखाया गया है। ये एम्बॉडीमेंट है यूरोप का। क्यों? ये यूरोप की जो होलोनेस है, जो ब्रुटैलिटी है, वो सबको एक्सपोज करेगा ये करेक्टर। और इसके अलावा जो Kurtz है ये एक यूरोपियन है, ये वाइट मैन है, ये पेंटर भी है, ये पोइट भी है, गुड स्पीकर भी है, मैन ऑफ नोबल वर्ल्ड भी है, रिस्पेक्टेबल भी है। लेकिन इतने सब ट्रेट्स होने के बावजूद जब ये कोंगो में जाता है और जब ये लोगों से दूर हो जाता है तो ये कैसे हमारे पास सामने आता है, हम लोग स्टोरी में देखेंगे कि ये कैसे एक डार्क सोल बन जाता है। ठीक है, Marlowe और Kurtz के थ्रू राइटर ने हमारे पास दो इम्पोर्टेंट, एक इम्पोर्टेंट थीम भी कन्वर्ट किया है, वो है थीम ऑफ restraint का, रुकावट का, कि जब आपको सोसाइटी देखती है, सोसाइटी आपको प्रेशर देती है, तो तब आप कैसे होते हो, और जब आप सोसाइटी से दूर हो जाते हो तब आप कैसे होते हो। तो Marlowe जो है वो पिक्चर है जो सोसाइटी के अंदर है, और जो Kurtz है वो पिक्चर है जो सोसाइटी से दूर है। ठीक है, तो ये दो करेक्टर इंपॉर्टेंट थे, इनको वन बाय वन हम लोग स्टोरी में भी साथ साथ क्रिटिकली डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास आता है The Manager. ये जो मैनेजर है ना, ये चीफ एजेंट है of the company in its African territory. ये सेंट्रल स्टेशन को रन करता है और ये एक माइनर करेक्टर है। फिर आता है हमारे पास Chief Accountant का करेक्टर। Chief Accountant जो है ना वो एफिशिएंट वर्कर है, जो आउटर स्टेशन पे होता है लेकिन खुद को बड़ा टाइडी रखता है, और अगेन ये एक वाइट मैन है। फिर हमारे पास करेक्टर, करेक्टर आता है The Harlequin का। ये रशियन डिसिपल है Kurtz का, लेकिन इसका नाम Harlequin Marlowe रखता है। क्यों रखता है? क्योंकि इसने डिफरेंट कलर्ड पैचेस पहने होते हैं अपने क्लोथ्स के ऊपर, और ये बड़ा आइडलाइज करता है Kurtz को और कहता है this is man has enlarged my mind. इसके बाद नेक्स्ट करेक्टर है वो है The Intended, जो फियोन्से है Kurtz की। ये Kurtz की फियोन्से है और ये Kurtz का बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रही है और Kurtz से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। जिससे Kurtz की डेथ के बाद Marlowe मिलता है और कहता है Kurtz तुमसे बहुत प्यार करता था, ठीक है, और तुम्हें बहुत ज़्यादा याद करता था, उसे झूठ बोलता है ये।
और उस लाइस की क्या सिग्निफिकेंस है हम लोग स्टोरी में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास Kurtz की नेटिव मिस्ट्रेस। जिस जगह पे Kurtz है कोंगो में, वहाँ पे इसकी एक वुमेन है जो इसकी मिस्ट्रेस है और बिल्कुल ऑपोजिट है किससे, इसकी इंटेंडेड से, इसकी फियोन्से से। इसकी जो फियोन्से है वो बहुत इनोसेंट है, बहुत नीव है, ठीक है, लेकिन इसकी जो मिस्ट्रेस है दिखाई गई नेटिव मिस्ट्रेस, वो दिखाई गई है बहुत बोल्ड और पावरफुल। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारे पास Fresleven का। इसको सिर्फ सिर्फ मेंशन किया है सेक्शन के अंदर नॉवल के, जो कि जंगल में सिविलाइज्ड मैन की पावर को शो करता है। और ये एक वाइट मैन है जो कि पहले बहुत ज़्यादा नोबल दिखाया गया, जेंटलमैन दिखाया गया, लेकिन जब ये अफ्रीका में आया, जब ये कोंगो पहुंचा तो ये सवेज बन गया और इसको मार दिया गया एक मीनिंगलेस स्क्विरल के अंदर। और जब Marlowe इसकी बोन्स को देखता है तो इसको रियलाइज़ होता है the power of the jungle over civilized man, कि जैसे कैसे अनसिविलाइज्ड जगह ने एक सिविलाइज्ड मैन को डिस्ट्रॉय करके रख दिया। नेक्स्ट फैक्टर हमारे पास आता है Brick maker का। ये जो Brick maker है इसकी मुला इससे जो Marlowe है उसकी मुलाकात सेंट्रल स्टेशन पे होती है। ये मैनेजर का फेवरेट किस्म का बंदा है और उसका स्पाई भी है और ये सिंबलाइज कर रहा है ब्रुटैलिटी को और नेगेटिव चीज़ों को। और इसके बाद जो है इसको Marlowe ने कहा था पेपर मैच मेफिस्टोफिलिस, इसको सैटन से रिजेंबल किया है Marlowe ने। इसका नाम तो Brick maker है, आयरोनिकली इसका नेम रखा गया क्योंकि इसने आज तक कोई भी ब्रिक बनाई नहीं। Chief Accountant रिपीट हो गया, मैंने इसको प्रीवियस पेज पे बता दिया आपको। नेक्स्ट है Pilgrims. Pilgrims जो हैं ये ग्रीडी एजेंट्स हैं ऑफ द सेंट्रल स्टेशन। ये अपने साथ हर जगह पे लॉन्ग वुडन स्टेव्स लेके जाते हैं और ये Marlowe को ट्रेडिशनल रिलीजियस ट्रैवलर्स के बारे में याद करवाते रहते हैं। ये सब चाहते हैं कि इनको किसी स्टेशन पे अपॉइंट कर लिया जाए और इस तरह ये क्या करेंगे कि ये ट्रेड कर सकेंगे आयरी आइवरी के लिए, और जब ये आइवरी के लिए ट्रेड करेंगे तो ये कमीशन कमा सकेंगे। इनको Pilgrims का नाम आयरोनिकली दिया गया है। बेसिकली तो ये ग्रीड और लस्ट को डिफाइन कर रहे हैं, सिंबलाइज कर रहे हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर्स हमारे पास आते हैं Cannibals का। नेटिव्स ने इनको हायर किया होता है as the crew of the steamer. ये जो क्रू होता है, इनका ग्रुप होता है Cannibals का, ये सरप्राइज सरप्राइजिंगली रीजनेबल और वेल टेम्पर्ड बंच होते हैं। ये Marlowe इनकी restraint की रिस्पेक्ट करता है और इनके काम को काम एक्सेप्टेंस ऑफ एडवर्सिटी को भी बड़ी रिस्पेक्ट करता है Marlowe। और Cannibals का जो लीडर होता है बड़ा ही इंटेलिजेंट दिखाया गया है और ये भी नेम जो है बड़ा डेरोगेटरी सेंस में यूज़ किया है ब्लैक्स के लिए। नेक्स्ट है Russian trader, जिसको मैंने ऑलरेडी डिफाइन कर दिया हर्ली Harlequin को बताते हुए। इससे नेक्स्ट है Aunt. Aunt जो है ये भी माइनर करेक्टर है लेकिन इसका इंपॉर्टेंट रोल है, फेमिनिज्म रिफ्लेक्ट करती है क्योंकि Aunt ने Marlowe को जॉब लेकर दी थी। और इनका फर्मली बिलीफ है कि Imperialism जो है ये एक्ट ऑफ सिविलाइजेशन है जो कि ब्लैक्स को सिविलाइज कर देती है, उनको वो अनएथिकल होते हैं, अनएजुकेटेड होते हैं और उनको एजुकेशन सिखाती है। इनका फर्मली बिलीफ है इस चीज़ के ऊपर और इसी ने जो है पोजीशन इसको हायर करके दी थी कंपनी के अंदर Marlowe को। और Aunt जो है वो सिंबलाइज कर रही है Illusions of women, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास the men aboard the Nellie, sorry it's aboard, the men aboard the Nellie. Nellie जो है वो शिप का नाम है और उस शिप के अंदर Marlowe के साथ जो जो लोग बैठे हुए थे उन सब का जिक्र किया गया है इसके अंदर। और ये middle class, middle, middle age होते हैं लोग और ये सारे के सारे Marlowe के साथ शिप के अंदर जर्नी कर रहे होते हैं, रिवर टेम्स की तरफ जा रहे होते हैं और बिल्कुल स्टोरी के Opening पे अपेयर होते हैं। अब ये तो हो गए ओवरऑल करैक्टर्स। अब बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। इसका Title Significance most important character है, हम लोग साथ साथ डिस्कस करेंगे कैसे और किस तरह से इसकी सिग्निफिकेंस है। Themes इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो है Imperialism का, colonialism का, restraint का। Character of Marlowe and Kurtz दोनों इंपॉर्टेंट है और Symbolism इंपॉर्टेंट है, Impressionism इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को हम लोग Summary के थ्रू समझेंगे और स्टार्टिंग पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने का पर्पस ये है कि आप इन क्वेश्चंस को माइंड में रखते हुए पूरी Summary को ध्यान से सुने। पहले बात करते हैं हम लोग पहले Title Significance की, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले। Title Significance में क्या बताया गया है कि टाइटल क्या होता है। आप सबको पता है कि मॉडर्न राइटर जो होता है वो उतना कॉन्शियस होता है अपने लिटरेरी वर्क को नाम रखने के लिए जितना कि एक फादर अपने बच्चे को नाम देने के लिए कॉन्शियस होता है। ऐसा ही है ना। तो ये मॉडर्न राइटर जो हमारे पास है Joseph Conrad, इसने भी अपना टाइटल बड़ा ही कॉन्शियस होकर चूज़ किया, जो कि एक फ्रेज है Heart of Darkness, ठीक है, स्याह का दिल। अब जो नवेला Heart of Darkness है ना, बेसिकली ये Joseph Conrad के अपने एक्सपीरियंस पे बेस करता है। ये एक ऑटोबायोग्राफिकल नोवेला है। कोंगो ने खुद भी सफ़र किया था, सॉरी Joseph Conrad ने खुद भी सफ़र किया था कोंगो रिवर का, ठीक है, और जो कुछ उसने वहाँ पे देखा उसने Marlowe के थ्रू इस स्टोरी के अंदर वो नरेट करके बता दिया। अब जो टाइटल Heart of Darkness है ना, ये डबल मीनिंग है इसके। डबल मीनिंग किस तरह से? पहली बात जो आपने ध्यान से सुननी है वो ये है कि जो वाइट मैन है ना, वो कहते हैं यूरोसेंट्रिसिज्म। यूरोसेंट्रिसिज्म क्या है? यूरोप इज सुपीरियर और यूरोप के अलावा बाकी सारे इंफीरियर है। तो Europe is superior is known as Eurocentrism. तो वो कहते हैं कि यूरोप सुपीरियर है, उनके अलावा बाकी सारे क्या हैं? अदर्स हैं, मार्जिनलाइज्ड हैं, ब्लैक्स हैं, ठीक है। तो जो वाइट है वो यूरोप है और वाइट के अलावा बाकी सारे क्या हैं? ब्लैक्स हैं। और फिर वो कहते हैं जो अफ्रीका है ना वो ब्लैक का हार्ट है, ठीक है, वो कालों का दिल है। तो इसीलिए उन्होंने जब यहाँ पे कोंगो रिवर की बात की तो बात किसकी की जा रही है? अफ्रीका की। जब वो अफ्रीका को रिप्रेजेंट करे तो उन्होंने अफ्रीका के लिए Heart of Darkness का वर्ड यूज़ किया और उसके थ्रू इन्होंने सारी की सारी अफ्रीकन की जो, अ, लाइक हैबिट्स हैं, जो उनके रहने सहने के तरीके हैं, वो लिखे इस नॉवल के अंदर।
तो इस तरह से हम कह सकते हैं इसका मीनिंग जो है Heart of Darkness का सिंबॉलिकली मीनिंग अफ्रीका हो सकता है। अब सेकंड मीनिंग क्या बन सकता है इसका? सेकंड मीनिंग इंसान, इंसान का दिल बन सकता है कि जो इंसान है उसका हार्ट ब्लैक होता है, काला होता है, ठीक है, क्योंकि इसके थ्रू इसने अपने टाइटल के थ्रू इसने अपने स्टोरी के थ्रू इसने थीम ऑफ restraint एक्सपोज किया है कि इंसान लोगों में कैसा होता है और इंसान तन्हाई में कैसा होता है, और जो इंसान तन्हाई में होता है वो इंसान का असल है, ठीक है। अब हम देखेंगे स्टोरी के अंदर Marlowe है, Marlowe जा रहा है Kurtz के पास और Kurtz ऑलरेडी वो सारी जर्नी तय करके कोंगो में पहुंच चुका हुआ है और कई साल हो गए उसका लोगों से कोई कांटेक्ट नहीं है। जब लोगों से कोई कांटेक्ट नहीं होता, सोसाइटी का कोई प्रेशर नहीं होता, तो फिर मैन कैसा हो जाता है, फ्री हो जाता है, जो चाहे करे, जो मर्ज़ी करे, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई restraint नहीं है। तो राइटर ने Kurtz का कैरेक्टर डाल के टाइटल के थ्रू हमें ये बताया है कि जब इंसान तन्हाई में होता है तो उसकी सोल एक्चुअली में क्या है, एक्चुअली में इंसान की सोल ब्लैक है, और जब इंसान तन्हाई में होता है तो वो Kurtz होता है। इवन के राइटर ने खुद भी कहा, in the hours of solitude Kurtz haunted me, जो Kurtz है मुझे खौफ दिलाता है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि राइटर ने एवं ही नहीं टाइटल रख दिया, राइटर ने बड़ा सोच समझ के टाइटल का नाम रखा है Heart of Darkness. Next themes, imperialism, colonialism, restraint, ये इंपॉर्टेंट है। Imperialism क्या होता है? Imperialism जो हम लोग रिमोट कंट्रोल कर रहा होता है ना हम लोगों को, वाइट मैन, उसको कहते हैं। लाइक colonialism क्या है? Colonialism पहले मैं बताऊंगी, फिर मैं Imperialism बताऊंगी। Colonialism क्या है? जब वाइट मैन आए, उन्होंने आके आपके ऊपर रूलिंग शुरू कर दी, ठीक है, उन्होंने कहा कि ये अनसिविलाइज्ड हैं, बारबरिक हैं, they have no norms, they have no ethics, इनको खाना नहीं आता, पीना नहीं आता, सो ऑन। तो हमारा पर्पस क्या है? We are here to civilize them, हम इनको सिविलाइज करने के लिए आए हैं, तो इसीलिए हमें यहाँ पे रहना होगा। अब वो वहाँ पे रहते हैं और वो जब वहाँ पे रह के उन्होंने अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी, लूटिंग की और बारबेरिक अपना एटीट्यूड दिखाना शुरू कर दिया, तो वो क्या हो गया, कॉलोनियलिज्म का टाइम पीरियड शुरू हो गया। Colonialism की दो डेफिनेशन है, एक वाइट मैन के अकॉर्डिंग, एक ब्लैक मैन के अकॉर्डिंग। ब्लैक्स कहते हैं colonialism is act of lootery, ठीक है, ये लूटिंग का एक्ट है, ठीक है, एक्सप्लोइट, एक्सप्लोइटिंग का एक्ट है, और वाइट कहते हैं ये एक्ट ऑफ सिविलाइजेशन है। तो देखते हैं हम लोग Heart of Darkness स्टोरी के अंदर क्या बताया गया है कि वाकई एक्ट ऑफ सिविलाइजेशन है या एक्ट ऑफ लूटिंग है, देखते हैं। अब Imperialism की बात की जाए, जब वाइट मैन चला जाए तो उसके बाद वाइट मैन जो है जाने के बाद जब अब तक मेंटली तौर पे हमें कंट्रोल कर रहा है उसको कहते हैं Imperialism. लेकिन नॉवल के अंदर Imperialism और colonialism सेम कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किए गए हैं। Restraint, रुकावट, कि इंसान कैसे अपने नफ्स के ऊपर रुकावट लगाता है और एक्चुअल में इंसान की सोल है क्या। वर्ड्सवर्थ कहता है इंसान इज़ प्योर बाय बर्थ, ठीक है, human is pure by birth. जो चाइल्ड होता है तो प्योर होता है, लेकिन बाद में सोसाइटी जो है उसको इम्प्योर कर देती है, वो प्योर नहीं रहता सोसाइटी में आने के बाद, ठीक है।
लेकिन मॉडर्निस्ट कहते हैं जो इंसान है वो बचपन से ही इम्प्योर होता है, वो प्योर नहीं होता। क्यों? उन्होंने कहा कि अब Marlowe है, Marlowe को हम देखेंगे वो एक मैप है, मैप की जो लाइक शेप है वो स्नेक लाइक है और Marlowe को वो स्नेक लाइक शेप बहुत अट्रैक्ट करती है। ठीक हो गया। तो ये चीज़ क्या है, snake is the symbol of evil. तो वो उस चीज़ से शो करना चाहता है कि इंसान को बचपन से इवल जो चीज़ है वो बहुत अट्रैक्ट करती है। ठीक है, और इंसान ने अपने ऊपर restraint लगा के रखी है सोसाइटी में, जैसा इंसान है वो कैसे है, क्योंकि सोसाइटी उसको देख रही है, लोग उसको देख रहे हैं, इसलिए इंसान बड़ा सिविलाइज नज़र आता है। लेकिन जब वो सोसाइटी से दूर होगा, लोग उसको देख नहीं रहे होंगे, तो वो अनसिविलाइज्ड होगा। ठीक है, तो इसने यहाँ पे restraint का थीम यूज़ किया है, जिसमें इसने Marlowe के थ्रू हम लोगों को जब इंसान सोसाइटी में कैसा होता है वो दिखाया है, और Kurtz के थ्रू दिखाया है जब इंसान सोसाइटी से दूर हो तब कैसा होता है। फिर नेक्स्ट मैंने बताया character of Marlowe and Kurtz, जिसको हम साथ साथ Summary में डिस्कस करते जाएंगे। Symbolism क्या होता है? Symbolism होता है वेल्ड मोड ऑफ कम्युनिकेशन, ढके छुपे अल्फाज में बातचीत करना। यहाँ पे दो टाइप्स होते हैं Symbolism के, एक होते हैं ऑब्जेक्टिव Symbolism, एक होता है सब्जेक्टिव Symbolism। और Marlowe ने इस नॉवल के अंदर, इस नोवेला के अंदर दोनों तरह के Symbolism को यूज़ किया है, ऑब्जेक्टिव भी और सब्जेक्टिव भी। ऑब्जेक्टिव कौन होते हैं? ऑब्जेक्टिव वो सिंबल होते हैं जो आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए सेम हो। और सब्जेक्टिव सिंबल्स कौन से होते हैं? सब्जेक्टिव सिंबल्स वो होते हैं जो आपके लिए और हों और मेरे लिए और हों। फॉर एग्जाम्पल स्नेक, स्नेक आपके लिए भी इवल का सिंबल है और मेरे लिए भी इवल का सिंबल है। तो स्नेक क्या हो गया? स्नेक ऑब्जेक्टिव Symbolism हो गया, ऑब्जेक्टिव सिंबल हो गया। और सब्जेक्टिव की एग्जाम्पल में डिफरेंट राइटर्स के लिए डिफरेंट जो वर्ड होते हैं उनके डिफरेंट सिंबल्स होते हैं, वो सब्जेक्टिव सिंबल्स होते हैं। जैसा कि हम देखेंगे इसके अंदर Marlowe ने दो वुमेन को वीविंग करते हुए देखा, वोविंग करते हुए देखा, तो उसको लगा कि वो अंधेरा बुन रही हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये Marlowe के लिए जो है ना, अ, अपने लिए उसका ये सब्जेक्टिव सिंबल हो जाएगा। ठीक हो गया। Impressionism क्या होता है? Impressionism एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर चीज़ों को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है जैसे वो एक्चुअली में नहीं होते, लेकिन जैसे वो दिख रहे होते हैं। Is a technique of repre-, representing things not as they are, rather as they seem to be in a particular situation. जैसे नज़र आ रही होती हैं वैसे नहीं, बल्कि जैसे वो होती हैं वैसे, सॉरी, जैसे वो होती हैं वैसे नहीं, जैसे वो नज़र आती हैं वैसे बताना। ठीक है, तो ये Impressionism की टेक्निक को इसने यूज़ किया अपनी राइटिंग के अंदर। इसके अलावा एक और थीम इंपॉर्टेंट है, वो है पैसिमिज्म का। पैसिमिज्म जो है ना, ये मॉडर्न का बड़ा इंपॉर्टेंट थीम है, मॉडर्निस्ट राइटर का, तो ये भी इसमें नजर आएगा हम लोगों को। ये ऐसी अप्रोच होती है जिसके अंदर हम लोगों को डार्कनेस, अगलीनेस, डिस्ट्रक्शन, डिसइल्यूजनमेंट वगैरह वगैरह, डिसअपॉइंटिंग एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ नज़र आते हैं। ठीक हो गया, ये हमारी फाउंडेशनल स्टडी हो गई। अब हम बात करते हैं अपनी मेन Summary की। अब हम Summary को डिस्कस करेंगे तो आपने इन क्वेश्चंस को माइंड में रखते हुए इस Summary को देखना है। ठीक है, और गौर से सुनना क्योंकि इसके रेलेवेंट बहुत से एमसीक्यूज भी आते हैं पेपर में। स्टार्ट करते हैं Heart of Darkness.
अब जब Heart of Darkness में नॉवल की Opening होती है तो एक शिप है जिसका नाम नेली है। इस नीली शिप के अंदर डिफरेंट लोग, जिसमें लॉयर, अकाउंटेंट, कंपनी का डायरेक्टर यानी कि कैप्टन और Marlowe, ठीक है, ये सब इकट्ठे बैठे हुए हैं और ये रिवर टेम्स में सफ़र करते हुए जा रहे हैं सी के थ्रू। जैसा कि नेम आपने देखा, lawyer, accountant, company director, captain, इन सब के प्रोफेशंस नोन हैं, बट Marlowe का प्रोफेशन अननोन है, स्पेसिफिक प्रोफेशन नहीं बताया गया। और जब स्टोरी स्टार्ट होती है, हम लोगों को एक नरेटर ये सारी स्टोरी सुना रहा है। नरेटर जो है अननेम्ड है, उसका नेम नहीं मेंशन किया गया। फिर उसके बाद जो है ना, Marlowe हमें लंदन के बारे में और यूरोप के बारे में कुछ बताता है, some of the darkest places on the earth, उनके बारे में कुछ बताता है। लेकिन उसके बताने से पहले जो नरेटर है वो बताता है Marlowe के बारे में कि Marlowe कौन है। कहता है Marlowe, he had sunken cheeks, a yellow complexion, resembled an idol. एक ठीक है, तो यहाँ पे उसने क्या बताया, Marlowe की अपीयरेंस के बारे में बताया। इस कोटेशन को आप लोग टेक्स्ट में कोट कर सकते हैं। फिर वो बताता है कि Marlowe जो है ना बुद्धा के पोस्टर में बैठा हुआ है और बुद्धा के पोस्टर में बैठना सिंबलाइज के कर रहा है कि Marlowe is the symbol of truth. Buddha जो है वो सिंबल है सेंट, वो फेमस सेंट था, ठीक है, जंगल में चला गया, कई साल उसने मेडिटेशन की वहाँ पे, ठीक है, और वो योगा के स्टाइल में बैठा होता था। तो सेम इसी तरह जो है ना Marlowe बैठा हुआ है, क्योंकि अब वो जो है वो सिंबलाइज कर रहा है बुद्धा को, क्योंकि अब उसने एक स्टोरी सुनानी है और वो स्टोरी सुनाएगा जो कि सिंबलाइज कर रहा है बुद्धा के अंदर बैठने के पोस्चर में कि जो कहेगा सच कहेगा, स्टोरी में जो भी बताएगा वो सच बताएगा, ठीक है। और फिर जब Marlowe स्टोरी शुरू करता है सुनाने के लिए तो वो ना उसके अंदर कॉलोनाइजेशन को मेंशन करता है। किस तरह मेंशन करता है कि उसने बताया कि एक दफ़ा का ना, I was thinking of very old times when the Romans first came here 1900 years ago, कि रोमन्स आए थे, रोमन ने किस तरह अटैक किया और वाइट मैन को वहाँ से भेज दिया और वहाँ पे आके अपने कॉलोनियल टाइम पीरियड को स्टार्ट कर दिया था वाइट मैन के ऊपर। तो ये, ये कोटेशन है, ठीक है, जिसमें उसने मेंशन किया है। अब वो जब ये बताता है तो लोग जो है ना इससे बड़ा एंटरटेन नहीं हो रहे होते, लोगों को बड़ा बुरा लग रहा होता है इस चीज़ के ऊपर। वो कहते हैं मतलब स्टोरी चेंज करो, तुम कोई और बात बताओ। फिर Marlowe जो है ना सेकंड स्टोरी नरेट करना शुरू करता है, उसमें बताता है कि जब मैं छोटा था ना, मैं छोटे होते ना मुझे ना एक मैप था, मैप के ऊपर ना एक जगह बनी थी लोकेशन, वो कोंगो रिवर की लोकेशन थी, मुझे बड़ी अट्रैक्ट की, ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि ना मैं उस बड़े, जब मैं बड़ा हो जाऊँ ना तो मैं वहाँ पे जाऊँ, ठीक है, जिसको मैंने कोटेशन में डिफाइन किया है। Now when I was little chap I had passion for maps. कहता है जब मैं छोटा था मुझे मैप का बहुत ज़्यादा पैशन था, ठीक है, पैशन था, तो मैं इसलिए ना मैप देखा करता था। और वो जो उसको जो मैप पे लोकेशन बड़ी अट्रैक्ट की ना, वो एक स्नेक लाइक थी। The map resembling an immense snake uncoiled with its head in the sea, the snake had charmed me. तो कहता वो स्नेक मुझे बड़ा चार्म किया, मुझे बड़ा अपील किया, ठीक है, और मैंने फिर विश किया कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं इस जगह पे लाजमी जाऊंगा।
अब यहाँ पे जो हमारा करेक्टर है Marlowe का, उसने क्या इंडिकेट किया कि बचपन से इंसान के अंदर इविल इंस्टिंक्ट जुड़ी होती है, बचपन से इंसान की सोल ब्लैक है और इंसान को जो इविल चीज़ें होती हैं वो अट्रैक्ट करती हैं। यहाँ पे Marlowe ये कहना चाह रहा है, जो हमारा राइटर है Joseph Conrad, वो इसके थ्रू ये कहना चाह रहा है। अच्छा, अब जब अपनी कहानी सुना रहा है तो कहानी की नरेशन स्टार्ट है अभी, और नरेशन के अंदर जो मेन फोकस रखा गया वो कोंगो रिवर के ऊपर रखा गया। और Marlowe जो है ना, इसके अबाउट Conrad कहता है, When I am speaking through Marlowe, I am speaking true. फिर Marlowe जो है अपने फेलोज़ को बताता है कि मेरी आंटी हैं, उन्होंने मुझे अपॉइंट करवाया एक जॉब के लिए। और यहाँ पे वो मेंशन करता है अपना फुल नेम, आई चार्ली Marlowe, अपना first time full name mention करता है। फिर कहता है I got my appointment of job of course, ठीक है। अब अपॉइंटमेंट किसकी मिलती है इसकी, इसको इसकी आंट है जो कि इसकी बहुत क्लोजर आंट थी और वही रिलेटिव शो की गई हैं इस नॉवल के अंदर। वो इसको एक जॉब दिलवा देती हैं एक कंपनी के अंदर और वो सेलिंग इन कंपनी होती है। जो इसकी आंट होती है ना, वो एडमिनिस्ट्रेशन से बात एडमिनिस्ट्रेशन से बात करके इसको ना एक स्टीम बोट स्किपर के तौर पे अपॉइंट करवा लेती हैं, जो कि Fresleven की रिप्लेसमेंट पे आया होता है। फ्री Fresleven क्या होता है, मैंने आपको करेक्टर में बताया था कि Fresleven कौन था। ये बेसिकली कैप्टन था जो कि स्कफल विद द नेटिव्स के दौरान मारा गया था और सेम पर्पज़ इसका ये था कि इसने कोंगो में जाना था, लेकिन रास्ते में इसको मार दिया गया था। अब उसके बाद सेम ड्यूटी जो है वो Marlowe संभाल रहा है। अब Marlowe जो है वो जाकर साइन कर लेता है कॉन्ट्रैक्ट को, और जब Marlowe ऑफिस में जाता है तो उसको जो ऑफिस है वो वाइट ग्रेव, एक सफ़ेद कब्र की तरह नज़र आ रहा होता है, और वो रिसेप्शन एरिया जो है वो डिमली लिट होता है। और वहाँ पे ना Marlowe को दो औरतें नज़र आ रही होती हैं जो कि निटिंग कर रही होती हैं। दो औरतें होती हैं, एक फ़ैट होती है, एक स्लिम होती है जो कि निटिंग कर रही होती है। और Marlowe कहता है इनको देख के मुझे लग रहा था जैसे कि वो अंधेरा बुन रही हूँ। और इसके थ्रू राइटर ने इम्प्रेशनिस्टिक की टेक्निक यूज़ की है कि जैसी चीज़ है वैसी ना दिखाई देना, जैसे उसको देखे वैसे बताना, ठीक है। जैसे कि two women, one fat and the other slim, sat on a straw bottom chairs knitting wool. ये कोटेशन मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, जिसमें ये दो वुमेन है, एक है फैट एक है स्लिम। स्लिम जो है वो कोलोनाइज़र को रिप्रेजेंट कर रही है और फैट जो है वो स्लिम जो है वो कोलोनाइज्ड नेशन को रिप्रेजेंट कर रही है कि weakness of African colonized nation, और जो फैट है वो सिंबलाइज कर रही है कोलोनाइजर्स को, ठीक है। और Marlowe को लगता है कि अब जब इसने देखा ना कि उनके लिए, Marlowe के लिए अंधेरा बुन रही हैं, अंधेरा बुन रही है, निटिंग कर रही है Marlowe के लिए, तो ये एक फोर शैडो की टेक्निक भी हो सकती है कि Marlowe की लाइफ के अंदर कुछ अब रॉन्ग होने वाला है, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है ना Marlowe जाता है डॉक्टर के पास, डॉक्टर से कहता है कि मैंने जाना है कोंगो रिवर अफ्रीका में, ठीक है। तो डॉक्टर उसको ना मतलब कहता है, डॉक्टर उसको एक ग्लांस देता है और कहता है तुम्हारे ख़ानदान में कोई पागल है क्या? वो कहता है he gave me a searching glance and make another note, ever any madness in your family? तो वो कहता है उसको, ये डॉक्टर कहता है Marlowe को।
लेकिन इसके बाद अपनी आंट से बात करने के बाद Marlowe चला जाता है फ्रेंच स्टीमर के ऊपर, ठीक है, और फील कर रहा था कि वो एक इम्पोस्टर है। और एक मंथ के बाद Marlowe बिग रिवर पे पहुंच जाता है। फिर वहाँ से वो लिटिल स्टीमर यूज़ करता है और उसके बाद एक आदमी उसको पिक्ड करता है और उसको कंपनी स्टेशन में ले जाया जाता है, कंपनी के स्टेशन में ले जाया जाता है Marlowe को। और Marlowe वहाँ पे डिकेइंग मशीनरी देखता है और जब वो वहाँ पे डिकेइंग मशीनरी देखता है और देखता है कि एक स्ट्रीम है, एक तूफान है, एक नदी पूरी चल रही है, किसकी? ब्लैक पीपल की, जो कि आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हैं और बहुत थिन और बहुत इनडिफरेंट हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे कोटेशन लिखी है, decaying machinery, a stack of rusty rails and I saw black people run, ये कोटेशन मैंने यहाँ पे लिखी है। अभी इंडिकेट क्या कर रहा है? डिकेइंग मशीनरी। उस टाइम पर भी जहाँ पे मशीनरी अवेलेबल है लेकिन वो ख़राब हो रही है, उसके ऊपर जंग लगा हुआ है, इट मीन्स कि उस मशीनरी को इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। लेकिन वहाँ पे देखा आप ब्लैक पीपल जो है वो थिन है, थिन क्यों है, पतले क्यों है, इनडिफरेंट क्यों है, वीक क्यों है? क्योंकि सारा का सारा एक्सप्लोइटेशन, सारा का सारा जो बोझ है, बर्डन है, वो सब कुछ ब्लैक मैन के ऊपर डाला गया है। और ब्लैक मैन जो उनको एक्सप्लोइट किया जा रहा है, ब्लैक मैन जो है उनको मशीनरी के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस बेस पे वो इनडिफरेंट हो चुके हैं और वीक हो चुके हैं, थिन हो चुके हैं। और साथ में वो देखता है जितने भी ब्लैक्स हैं ना, each had an iron collar on his neck and all were connected together with the chain. ये सब का सब गैंग जो है इकट्ठा एक लाइक चेन डाली है गलों में और सबको इकट्ठे बांधा हुआ है, सबको इकट्ठे ले जाया जा रहा है। और उन ब्लैक्स के अंदर एक ब्लैक ऐसा जो कि Marlowe को बिल्कुल हंग्री नज़र आता है और Marlowe जो है उसको बिस्किट ऑफर करता है। और यहाँ पे Conrad कहता है उसको जब वो बिस्किट ऑफर करता है तो वो उसको ले नहीं पाता क्योंकि ब्लैक मैन को खाना तक नहीं आता। तो इसके बाद जो है Marlowe जल्दी से अपने स्टेशन की तरफ जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात होती है एक वाइट मैन से जिसने बहुत एलिगेंटली ड्रेस्ड किया होता है, ठीक है, परफेक्ट फैशन किया होता है उसने। कहता है he is amazing and a miracle. Miracle क्यों? क्योंकि जहाँ पे इतने खौफनाक किस्म के ब्लैक्स थे जिनको चेन में बांधा हुआ था, इनके पास ड्रेसिंग सेंस नहीं थी, जिनको खाना नहीं आता था, वहाँ पे एक वाइट मैन जो कि अमेजिंग भी था और मिरेकल भी था। फिर Marlowe को पता लगता है कि वो Chief Accountant है कंपनी का। Marlowe उसको रिस्पेक्ट देता है। And at that time the station is a muddle of activity. अब हमने यहाँ पे देखा वाइट मैन की ड्रेसिंग और ब्लैक मैन की ड्रेसिंग का कंट्रास्ट आ गया ना यहाँ पे। तो एक्चुअली में वाइट मैन का ड्रेस भी वाइट था, लेकिन ये जो वाइट ड्रेस था एक्चुअली में क्या था, उसका हार्ट ब्लैक था। और जो ये वाइट मैन है, ये जो अकाउंटेंट है, ये Chief Accountant सब ब्लैक्स को डांट रहा था कि तुम लोग सही से काम नहीं कर रहे, एक्सप्लॉइट कर रहा था। और आया किस लिए था? उनको सिविलाइज करने के लिए। और टेन डेज़ की ऑब्जर्वेशन के बाद कि टेन डेज़ इसने Chief Accountant को, उसके इल टेम्पर को ऑब्जर्व किया, अब Marlowe टू हंड्रेड माइल जर्नी के लिए जा रहा है into the interior of the Congo river, जहाँ पे वो काम करेगा, where he will work for a station run by a man named Kurtz. अब यहाँ पे Kurtz हमारे पास फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस्ड हुआ है Summary के अंदर। और अकाउंटेंट जो है वो बार बार Marlowe को बताता है कि तुम जब जाओगे ना कोंगो पे, तुम्हारी मुलाकात मिस्टर Kurtz से होगी, a remarkable man man in charge of the trading post in the ivory country.
अब उसके बाद Marlowe जब अपनी जर्नी स्टार्ट करता है 200 माइल की, तो इसमें ये बहुत से ब्लैक्स मिस्टीरियस मैन को देखता है। मिस्टीरियस का वर्ड लगा दिया गया ब्लैक्स के साथ। इसके साथ इसका एक वाइट कंपेनियन भी होता है जो कि बीमार हो जाता है, लेकिन ये लोग अपनी जर्नी कंटिन्यू रखते हैं। फाइनली जो है ना ये सेंट्रल स्टेशन में पहुंच जाते हैं और सेंट्रल स्टेशन में Marlowe ने मुलाकात करनी होती है जनरल मैनेजर से। जनरल मैनेजर से इसकी मुलाकात होती है। जो मीटिंग होती है बहुत ही स्ट्रेंज होती है, क्योंकि जो जनरल मैनेजर होता है वो एक स्लीदी किस्म की ना स्माइल रखता है फेस के ऊपर, एक स्टिल्थी किस्म की स्माइल, ठीक है, जो कि Kurtz को बड़ा परेशान करती है कि कितनी अजीब सी स्माइल है इसके मतलब फेस के ऊपर। Marlowe कहता है एनी हाउ जो जनरल मैनेजर है उसकी ओबे तो करता है हर कोई, लेकिन ना ये ना लाइक इंस्पायर नहीं करता, ना लव को ना फेयर को, ये सिर्फ और सिर्फ अनईजीनेस इंस्पायर करता था। कहता है अब ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई थी क्योंकि मैं लेट हो गया था, Marlowe लेट हो गया था, इसलिए Marlowe के बगैर ही ट्रेडिंग शुरू कर दी थी। अब यहाँ पे रूमर्स फैल गई थी कि जो इम्पोर्टेंट स्टेशन है वहाँ पे ख़तरा है क्योंकि जो चीफ है Kurtz वो बीमार हो चुका हुआ है। और इसी दौरान जो है Marlowe की बोट के ऊपर शिप रैक होता है, शिप रैक होता है और Marlowe जो है वापस आ जाता है। अब मैनेजर जो है बड़ा एंशियस होता है और कहता है कि हमारे पास तो सिर्फ थ्री मंथ हैं कि हम कुछ कर पाएँ अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट करने के लिए। Marlowe जो है वो स्टेशन पे काम करना शुरू कर देता है और हर जगह आइवरी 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 हो रही होती है वहाँ पे। तो Marlowe कहता है the word ivory rang in the air, was whispered, was sighed, you would think they were praying to it. अब आइवरी क्या है? हाथी के दांत को आइवरी कहते हैं और हर जगह आइवरी आइवरी हो रही होती है। और ये हाथी के दांत यानी कि आइवरी अफ्रीका में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। अब क्या हुआ, in the name of colonisation वहाँ पे गए, लेकिन ब्लैक्स ने कहा था ये तो एक्ट ऑफ लूटिंग है। तो यहाँ पे जब ये आइवरी वहाँ से Kurtz ले लेकर वापस इनको भेज रहा था ना, ये चीज़ इसी चीज़ को एक्सपोज कर रही है कि हाँ ये एक्ट ऑफ लूटिंग ही है कि वो उनको लूट कर उनकी आइवरी अपने यहाँ पे कंट्री में भेज रहा था। और उसके बाद Marlowe कहता है I have never seen anything so unreal in my life, मैंने ऐसा कभी भी नहीं अपनी लाइफ के अंदर देखा था। अब Marlowe क्या हो रहा है, डिसएलियन हो रहा है वाइट मैन से ही। इसी दौरान Marlowe देखता है एक ब्लैक मैन को मारा जा रहा है और उसको कहा जाता है Kurtz take advantage of this incident, ठीक है। अब Marlowe जो है वो देखता है कि एक मैनेजर का स्पाई है, वो Marlowe से कोई ना कोई क्वेश्चन कर ही जाता है। Marlowe से बड़ा अनॉय होता है, मतलब कंफ्यूज फील करता है उस इंसान से, ठीक है। एजेंट जो है वो फ्यूरियसली अनॉयड हो जाता है Marlowe से। अब Marlowe ना एक पेंटिंग देखता है, पेंटिंग होती है एक वुमेन की, ठीक है। अब पेंटिंग क्या होती है, a woman blindfolded and carrying a lighted torch. एक औरत है जो कि ब्लाइंड फोल्ड है, ठीक है, अंधी है, कपड़ा बांधा उसकी आंखों के ऊपर, लेकिन उसके पास उसने हाथ में लाइटेड टॉर्च पकड़ी हुई है। एजेंट कहता है कि ये Kurtz ने पेंट किया है इसको। फिर इसके बाद ना Marlowe लिसन करता है, ओवर हेयर्स करता है किसकी, a conversation between the manager and his uncle, जो बात कर रहे होते हैं Kurtz की और वो Kurtz को कन्फर करना चाहते हैं।
और मैनेजर कहता है he was forced to send him there. फिर उसके बाद ये कहते हैं दोनों his influence is frightful and they add that he is alone having sent away all his assistants. और फिर उसके बाद जो Marlowe है वो इनके मुंह से आइवरी की भी आवाज़ सुनता है और वो दोनों बात कर रहे होते हैं कि जो Kurtz है अभी तक वापस क्यों नहीं आया और वो आइवरी क्यों भेज रहा है मेन स्टेशन के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ वो खुद क्यों नहीं आ रहा। तो ये जो है ना Marlowe, उसका बिलीव ये होता है कि अब उसको जो सरकमस्टांसेस है वो अलाउ कर रहे हैं वो Kurtz से मिले। और उसके बाद मैनेजर और अंकल जो है ना वो मिलकर Kurtz को मारने की बात कर रहे थे क्योंकि Kurtz मर जाएगा ना तो Kurtz जो है ना वो लाइक अपर पोजीशन नहीं ले पाएगा, ठीक है। अब वो रियलाइज़ करते हैं कि Marlowe इनकी बातें सुन रहा है तो वो बातें करना बंद कर देते हैं। फिर कुछ दिनों बाद जो है Marlowe को जाना था Kurtz की तरफ, जिस स्टेशन पे Kurtz है उस जगह पे जाना था। Marlowe बहुत एक्साइटेड था कि वो जल्दी Kurtz से मिलने वाला है, लेकिन Marlowe अपनी जर्नी को नहीं इंजॉय करता। और जब Marlowe अपनी जर्नी पे जा रहा होता है ना तो ये देखता है ट्वेंटी कैनिबल्स होते हैं, Cannibals are his crew, लेकिन वो कैनिबल्स क्रू जो है ना वो ह्यूमन बीइंग को खा नहीं रहे, ठीक है। इसके अलावा जो है मैनेजर होता है, कुछ Pilgrims होते हैं, वो भी इसके साथ सफ़र कर रहे होते हैं। और फिर से ये वर्ड आइवरी सुनते हैं। आइवरी क्या है? आइवरी बेसिकली ग्रीड को सिंबलाइज कर रहा है, लस्ट को सिंबलाइज कर रहा है, ग्रीड ऑफ कॉलोनियल पावर को सिंबलाइज कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब ड्यूरिंग जर्नी जो है Marlowe को एक बुक मिलती है अबाउट सीमैनशिप, ठीक है। It has notice sorry notes in a language जिसको वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाता। वापस बोट में आते हैं, इसको धक्का दे के आगे करते हैं। अब एट माइल्स दूर हैं Kurtz से। मैनेजर कहता है हम लोग यहाँ पे स्टे करेंगे फॉर the evening और कोई भी आवाज़ इनको नहीं आती, नो साउंड्स आर हर्ड। अब क्रू जो है वो अटैक कर देता ड्यूरिंग इनकी जर्नी पे, ठीक है। जब ये सी के अंदर होते हैं, मतलब बोट के अंदर होते हैं, एक ब्लैक मैन जो है उसको गोली लगती है और वो मर जाता है और Marlowe के शूज़ पे गिरता है, फीट पे गिरता है। Marlowe जो है उस बंदे से बात करना चाहता है, इससे पहले कि वो बात कर पाता वो बंदे की डेथ हो जाती है। Marlowe जो है अपनी जो बूट्स है वो रिवर में फेंक देता है। इसके बाद जिनको ये स्टोरी सुना रहा है शिप के अंदर, Marlowe उनको बताता है कि Kurtz जो है ना उसने एक गर्ल को मेंशन किया था और उसके बाद Kurtz जो है ना अब वो डेविल ऑफ द लैंड के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये स्टोरी सारी स्टोरी नरेशन की फॉर्म में है ना कि वो शिप के अंदर ट्रैवलिंग कर रहे थे और उन शिप मैन को जो साथ बैठे हुए थे Kurtz को, Marlowe के, उनको सारी स्टोरी सुना रहा था ना। फिर यहाँ पे ब्रेक करता है अपनी स्टोरी से, उनको बताता है कि ऐसे ऐसे हुआ था, ठीक है। वो कहता है डेविल ऑफ द लैंड माना जाता है, जबकि ओरिजिनली में Kurtz क्या था, मैंने आपको बताया था, पेंटर भी था, वेल एजुकेटेड भी था, प्ले राइट भी था, पोइट भी था। इतने ज़्यादा ट्रेट्स क्यों दिए गए थे? क्योंकि उसने इसको एक्सपोज ये करना चाहा था कि इंसान कैसा भी हो, पढ़ा लिखा क्यों ना हो, लेकिन उसकी जो सोल है वो डार्क होती है, ठीक है। उसने Kurtz के थ्रू ये रिप्रेजेंट किया था राइटर ने। फिर फाइनली जो है Kurtz की मुलाकात होती है एक रशियन बॉय से जिसको Harlequin का इसने नाम दिया था। रशियन बॉय बताता है कि उसकी बड़ी अच्छी मतलब कि ना वो बड़ा ज़्यादा अट्रैक्ट होता है टूवर्ड्स Kurtz और वो उसको Kurtz के पास लेके जाता है।
और जब Marlowe Kurtz के पास पहुंचता है तो पता लगता है उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, वो बहुत ज़्यादा इल है और अपने डेथ बेड के ऊपर लेटा हुआ है। और यहाँ पे हमारे पास जो Kurtz सामने आता है वो बिल्कुल ऐसा सामने आता है जैसा कि काइंड ऑफ हम कह सकते हैं कि इविल करैक्टर। किस तरह से आ, वो ऐसा करैक्टर है जिसके ऊपर अपनी कोई restraint नहीं है, ठीक है, अपने सेल्फ पे कोई restraint नहीं है। वो एक लस्टी करैक्टर दिखाया गया है जिसको वुमेन का बहुत ज़्यादा शौक़ है, जिसको पावर का बहुत ज़्यादा शौक़ है। जितने भी यहाँ पे ब्लैक्स हैं उन्होंने उसको अपना गॉड बना रखा हुआ है। और Marlowe यहाँ से Kurtz को लेके जाना चाहता है लेकिन Kurtz मानता नहीं है। फाइनली जैसे तैसे करके वो मैनेज कर लेता है और Kurtz को अपने साथ वापस लेके जाता है। और जब वो अपने साथ Kurtz को वापस लेके जा रहा होता है तो Kurtz की उस टाइम पे डेथ हो जाती है। और Kurtz की डेथ से पहले ये बात भी रिवील होती है कि ये Kurtz था जिसने जो स्टीमर पे अटैक हुआ था Marlowe की, जिसमें ब्लैक की डेथ हो गई थी, वो Kurtz था जिसने उसको ऑर्डर दिया था, क्योंकि Kurtz वापस नहीं जाना चाहता था। Kurtz कोंगो में ही रहना चाहता था, सिविलाइजेशन से दूर। Kurtz जो है Marlowe को पैकेट देता है पेपर्स का और फोटोग्राफ देता है। उसकी जो फ्रेंड, सॉरी Kurtz नहीं, उसका जो फ्रेंड है Kurtz का, वो देता है Marlowe को पेपर्स का पैकेट और साथ में फ़ोटोग्राफ देता है, ठीक है, ताकि ये जो फ़ोटोग्राफ और पेपर्स का पैकेट है मैनेजर के हाथ में लग ना लग जाए। ये एक्चुअली में Kurtz से बिलोंग करता है, ठीक है, और वो Kurtz से जो बिलोंग करता है वो मटेरियल अब Marlowe के हाथ में है। अब कुछ डेज गुजरते हैं तो Kurtz की डेथ हो जाती है और डेथ के टाइम पे उसके लास्ट वर्ड्स जो होते हैं वो होते हैं हॉरर हॉरर। और वो जो last word the horror the horror होते हैं ये बड़े सिग्निफिकेंट वर्ड हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये हॉरर ऑफ Imperialism भी हो सकता है। अब Marlowe यूरोप में वापस आ चुका हुआ है। जब यूरोप में वापस आया तो Marlowe की मुलाकात होती है उसकी गर्लफ्रेंड से, Kurtz की। और Kurtz की जब से मुलाकात होती, Kurtz की गर्लफ्रेंड से मुलाकात होती है तो वो पूछती है कि Marlowe के लास्ट वर्ड क्या थे, सॉरी Kurtz के लास्ट वर्ड क्या थे। तो Kurtz झूठ बोलता है, वो कहता है it was your name. क्यों कहता है? ताकि वो जो Kurtz Kurtz का जो वो एटीट्यूड था पॉजिटिव वाला वो डिस्ट्रॉय ना हो, वो वैसे का वैसा एटीट्यूड बना रहे। और सॉरी मैंने एक मिस्टेक की थी, वो जो पेपर्स थे और जो फोटोग्राफ थी वो Kurtz ने ही Marlowe को पकड़ाई थी, ठीक है, Kurtz ने दी थी वो Marlowe को। उस पेपर के ऊपर लिखा हुआ था कि जितने भी ये ब्लैक्स हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए, जिसको Marlowe ने फाड़ दिया था। अब Marlowe ने वो क्यों फाड़ा था? ताकि जो ब्लैक्स हैं वो भी वैसे के वैसे रहें, ठीक है, और ये जो वाइट्स हैं ये भी वैसे के वैसे रहें, इनमें से किसी की भी एंडिंग ना हो, सिविलाइज वे में सब आराम से ज़िंदगी गुजारें, ठीक है। दूसरा झूठ उसने क्या बोला, एक तो झूठी हो गया ना इसने जो पेज फाड़ दिया था। दूसरा झूठ इसने क्या बोला, इसने उसकी गर्लफ्रेंड से झूठ बोला कि जो Kurtz थे उसके लास्ट वर्ड्स जो थे वो तुम्हारा नाम था, it was your name, ठीक है। हालांकि उसके last word the horror the horror थे। क्यों कहा? ताकि जो वो इनोसेंट इमेज थी Kurtz की वो बरकरार रहे।
और इसके अलावा इसने एक और झूठ बोला था, वो झूठ ये था कि इसने अपने बूट को फेंक दिया था जिसके ऊपर ब्लड था, ठीक है। चाहता तो अपनी आंट को रिवील कर सकता था कि वहाँ पे एक्चुअली में colonialism के नेम के ऊपर ब्रूटलिटी हो रही है, लेकिन नहीं, इसने अपनी माँ आंट को भी डिसलियन नहीं किया, ठीक है। और इसकी नॉवल की जो एंडिंग है वो कहाँ पे होती है? नॉवल की एंडिंग यहाँ पे होती है जब उसकी मुलाकात उसकी गर्लफ्रेंड से होती है, उसको बताता है कि तुम्हारा नाम था ये, ठीक हो गया। अब ये जो इसके लाइज हैं इसकी भी सिग्निफिकेंस है, क्योंकि इसने जो झूठ बोला वो भी इसने सच के लिए लाइक काइंड ऑफ लोगों के जो दिल है वो ना टूटे इसलिए झूठ बोला था इसने स्टोरी के अंदर। Symbolism मैंने आपको बताया बहुत इंपॉर्टेंट है, और अब मेरे ख्याल से आपको नॉवल हर लिहाज से अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। कोई कन्फ्यूजन हो आप वीडियो को दोबारा देखें, आपको क्लियर हो जाएगी। फिर भी समझ ना आए तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you, अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।